पुल मिलाके आप इस बजट को कैसे देखते हैं कितने नंबर देखते हैं ये बजट एक जुन जुना बजट है मोदी जी के 3.0 के पहले बजट में केवल निराशा और हताशा है किसान के लिए कुछ नहीं ना MSP की गैरंटी मिली ना कर्द से माफी मिली ना खाद, बीज, कीटनाशक, दवाईयों में टेक्स से राहत मिली ना कोई केती का रास्ता मिला युवाउं उपर आजाईए नए रोजगार का कोई स्रिजन का कोई रास्ता नहीं बताईए क्या 20 लाख बच्चों को हर साल ट्रेनिंग देने से बेरोजगारी खतम हो जाएगी ऐ संग्ठिज शेत्र जो देश के रोजगार का 70 परतिशत है उसके लिए कुछ नहीं संग्ठिज शेत्र में 15,000 रुपिया तीन किष्टों में दे भी देंगे तो क्या उससे बेरोजगारी खतम हो जाएगी यानि कुछ नहीं लेबर इंटेंसिब रोजगार पैदा करने वाले कंस्ट्रक्शन सेक्टर कपड़ा शेतर लेदर शेतर उनके लिए कुछ नहीं अब आजाएए SCST OBC जो समाज का सबसे बड़ा हिस्सा है SCST OBC नाम का शब्द ही बजट से गायव साफ है भाजप्पा की हार का बदला लिया जा रहा है और भाजप्पा का SCST OBC चेहरा उजागर हो रहा है मद्यमवर्ग और नौकरी पेशा को दस साल से टेक्स एक्जम्शन में एक फूटी कोडी की राहत नहीं हर बार एक नया जुन जुना नतीजा शुने देश के गरीब की जिंदिगी को सुधारने के लिए कुछ नहीं उसे का आप पांच किलो राशन लो और मोदी के गुन गाओ ये है इस बजट का साल सच्चा ही क्या है सच्चा ही ये है कि ये बजट असली में बदला लो और सरकार बचाओ बजट है उत्र प्रदेश जो देश का सबसे बड़ा प्रदेश है क्योंकि उन्होंने चुना भराया तो यूपी नाम का शब्धी बजट से उड़ा दिया महाराष्ट और हरियाना ने चुना भराया तो उनको बजट में शुन ने दे दिया करनाटक और तेलंगाना में कॉंग्रेस की सरकारे हैं तो ऐसा बिहेव किया जैसे वो भारत का हिस्सा ही महीं केवल और केवल बिहार और तेलंगानग, बिहार और आंध्रापरदेश को जो पैसा भी दिया है, वो भी एक जुनजुना है, तोकि वो पांच साल बाद मिलेगा, तो नतीजा यह है, कि हमारी सपोर्ट करते जाओ, और हम पांच साल बाद तुमहें पैसा देंगे, तो को बोलते हैं जुन जुना बज़रते हैं